The great ruler chapter one northern spiritual academy चिलचिलाती धूप लौ की तरह थी। जलती हुई धूप आकाश से नीचे गिरती है, जिससे पूरी भूमि वाष्पोत्सर्जन में डूब जाती है। थोड़ी झुकी हुई विलो और गायब पत्तियों ने ऐसा प्रतीत किया जैसे यह दिखने में बीमार था। समाशोधन के भीतर जहाँ शाखाओं और पत्तियों के माध्यम से सूर्य का प्रकाश प्रक्षेपित होता है, कई सौ आंकड़े चुपचाप क्रॉस लेग बैठे थे। यह युवकों और युवतियों का एक समूह था। उस समय आँखें बंद करते हुए सभी के भाव गंभीर होते हैं। वे लयबद्ध ताल दिखाते हुए समय समय पर अपनी साँसें छोड़ते थे। जैसे जैसे वे सांस लेते और छोड़ते हैं, सूक्ष्म रोशनी जो नग्न आँखों से देखना मुश्किल होता है, उनके आसपास दिखाई देती है। कोमल हवा चुपचाप चली और उनके कपड़े फड़फड़ाने लगे। यह काफ़ी शानदार नज़ारा था। सैकड़ों छायाओं के सामने एक पत्थर का चबूतरा है। पत्थर के चबूतरे के ऊपर भी एक मूर्ति थी जो चुपचाप क्रॉस लेग बैठी थी। उसके हाथ एक दूसरे से जुड़े हुए थे, आँखें बंद करने के दौरान उसकी उंगलियाँ ओवरलैप हो रही थीं। यह ऐसा था जैसे उसने साधना की एक निश्चित अवस्था में प्रवेश कर लिया हो। आकृति में भी एक युवा उपस्थिति थी। उसके मुलायम और थोड़े बिखरे काले बाल थे, फिर भी उसका मासूम सा चेहरा थोड़ा पतला था। जब दूसरे उसकी ओर देखते थे तो यह बहुत ही आरामदायक एहसास देता था। इस समय कई रोशनी जो नंगी आँखों से देखी जा सकती थी, लड़के के चारों ओर थी। और उन रोशनी से एक रहस्यमय ऊर्जा उसके शरीर में दौड़ती हुई प्रतीत हो रही थी। पत्थर के नीचे अचानक कई युवकों की आँखें खुल गईं। उन्होंने पत्थर के चबूतरे पर लड़के के चारों ओर की रोशनी को देखा और अपने होठों को चाटने से खुद को रोक नहीं पाए। उनके चेहरों पर ईर्ष्या के भाव प्रकट हुए और फुसफुसाते हुए पहले के मौन को नष्ट करने लगे। भाई म्यू वास्तव में अद्भुत है। हम सभी अभी भी दुनिया के भीतर आध्यात्मिक आभा को महसूस कर रहे हैं, लेकिन वह पहले ही सफलतापूर्वक आध्यात्मिक आंदोलन चरण में प्रवेश कर चुका है। जैसा कि हमारी ईस्ट ब्रांच अर्थ क्लास में नंबर एक व्यक्ति से अपेक्षित है, अरे, बिल्कुल। केवल पूर्वी शाखा का उल्लेख न करें, मुझे लगता है कि एक ही उम्र के बहुत से लोग नहीं हैं जो पूरे उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में भाई म्यू के साथ तुलना कर सकते हैं। दूसर कपड़ों में एक लड़का जो सामने से सटा हुआ था, वह पत्थर के चबूतरे पर बैठे लड़के से काफ़ी परिचित लग रहा था। वह हर किसी की फुसफुसाहट सुन सकता था और मुस्कुराने के अलावा कुछ नहीं कर सकता था। उन्होंने अपनी आवाज़ कम की और कहा, भाई म्यू एक ऐसा व्यक्ति है जिसे आध्यात्मिक मार्ग में चुना गया और भाग लिया। पूरे उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में केवल ब्रदर म्यू को इसमें भाग लेने का अधिकार प्राप्त था। आपको पता होना चाहिए कि आध्यात्मिक मार्ग में भाग लेने वाले सभी राक्षस हैं, है ना? उस समय संपूर्ण उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र उस मामले के कारण हलचल कर रहा था। जो लोग वहाँ से निकले थे वे मूल रूप से पाँच महान अकादमियों द्वारा स्वीकार किए जाएँगे। पाँच महान अकादमियाँ? कई युवाओं ने ऐसे शब्द सुने जो उनके लिए बेहद चकाचौंध करने वाले थे और निगलने के अलावा मदद नहीं कर सकते थे। एक उबलती हुई इच्छा ने उनकी आँखें भर दी। वह स्थान सभी युवाओं के लिए परम स्वप्न माना जा सकता है।
न केवल फाइव ग्रेट अकादमियों के लिए चयन कठोर था, जो उनमें प्रवेश कर सकते थे वे सभी प्रतिभाशाली थे। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इसमें कौन प्रवेश करता है, उनके पास एक आशाजनक भविष्य होगा। भाई म्यू वास्तव में अद्भुत है, बी, लेकिन भाई म्यू ने केवल एक साल के लिए इसमें भाग लिया था। मैंने दूसरों को यह कहते सुना कि भाई म्यू आध्यात्मिक मार्ग से बाहर निकलने वाले पहले व्यक्ति हैं। समय समाप्त होने से पहले एक लड़का झिझका और चुपचाप उसने कहा। हालाँकि उन्होंने जल्द ही जोड़ा, हम सभी भाई म्यू की क्षमताओं को जानते हैं, यहाँ तक वे प्रतिभाएँ जो दुनिया भर से आई हैं और आध्यात्मिक मार्ग के अंदर हैं, भाई म्यू उनसे कम नहीं होंगे। उसे बाहर निकाल दिया गया होगा क्योंकि उसके साथ अनुचित व्यवहार किया गया था। कई लड़के लड़कियाँ एक दूसरे को देखने लगे। यह मामला उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर और यहाँ तक पूरे उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर भी कुछ गुप्त नहीं था। जहाँ उन्हें इसका पछतावा हुआ, वहीं वे काफ़ी उत्सुक भी थे। वे इसका कारण जानना चाहते थे कि क्यों प्रतिभाशाली और थोड़े घमंडी भाई म्यू को आध्यात्मिक मार्ग से निकाल दिया जाएगा। भूरे रंग के कपड़ों में लड़के ने अपने होंठ थपथपाए और अस्वीकृति में कहा, हम, यह होना चाहिए कि आध्यात्मिक मार्ग के लोग भाई म्यू से ईर्ष्या करते थे और उन्होंने उसे बाहर निकालने के लिए विभिन्न तरीकों का इस्तेमाल किया। लेकिन यह ठीक है, भाई म्यू की क्षमताओं के साथ वह अंततः पाँच महान अकादमियों में प्रवेश करने में सक्षम होगा। उस समय लोग स्वाभाविक रूप से समझेंगे, सभी युवाओं ने संदेश को समझा। हालाँकि वे जानते थे कि जिस ब्रदर म्यू के बारे में वे बात कर रहे हैं वह बेहद प्रतिभाशाली है, लेकिन पाँच महान अकादमियों में प्रवेश करना इतना आसान नहीं था। आखिरकार उन्होंने केवल एक वर्ष के लिए आध्यात्मिक मार्ग में प्रशिक्षण लिया था। इसे एक सफल प्रशिक्षण के रूप में उल्लेख नहीं किया जा सकता है। वास्तव में आध्यात्मिक मार्ग से निकली प्रतिभाओं की तुलना में काफी अंतर होना चाहिए। बी ए एम हालाँकि जब वे इस बारे में चर्चा कर ही रहे थे, तभी बिखरी हुई लकड़ी का एक टुकड़ा पत्थर के मंच से नीचे उड़ गया और भूरे रंग के कपड़ों में लड़के के माथे से जा टकराया। जल्द ही एक डांटती हुई आवाज आई, सू लिंग, क्या तुमने वास्तव में मेरे साथ सिर्फ एक सजावट के रूप में व्यवहार किया था? आपको नहीं लगता कि मैं टीचर मो को सूचित करूँगा और आप सभी को अगली छुट्टी के दौरान ट्यूटोरियल ट्रेनिंग के लिए ईस्ट ब्रांच में रहने दूँगा? कई लड़के और लड़कियों ने झट से ऊपर देखा। वे देख सकते थे कि स्टोन प्लेटफॉर्म के ऊपर प्रशिक्षण ले रहे लड़के ने अपनी आँखें खोल दी हैं। तीखी काली आँखों का जोड़ा रात के आसमान के समान था। जिस स्थान पर आध्यात्मिक आभा सबसे अधिक थी वह मुख पर थी। हल्की सी मुस्कान दिखा रहा था। मुस्कान गर्म और उज्ज्वल थी और एक अंतिम स्पर्श की तरह इसने लड़के के चेहरे को और अधिक सुंदर बना दिया। उन्हें यह स्वीकार करना होगा कि लड़के में काफी स्वाद था। हे हे, भाई म्यू, मत करो। अंत में हमारे पास एक ब्रेक है, मैं अभी भी कुछ मस्ती के लिए वापस जाना चाहता हूँ। अगर मेरे पिता को पता होता कि मैंने कुछ ऐसा घृणित काम किया है, तो वह निश्चित रूप से मुझे पीट पीट कर मार देंगे। भूरे रंग के कपड़ों में लड़के ने अपना माथा पकड़ लिया और एक मुस्कान बिखेर दी। आसपास के लड़के लड़कियाँ हँसी की आवाज निकालते हैं, जिससे माहौल काफी जीवंत हो जाता है।
तुम भी जानते हो कि तुम्हारे पिता बहुत दुष्ट हैं। यदि आप तीन महीने में आध्यात्मिक आंदोलन के चरण में आगे बढ़ने में सक्षम नहीं हैं, तो आप बस हिट होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं, म्यू चेन नाम के लड़के ने सिर हिलाया और आह भरते हुए कहा। आध्यात्मिक आंदोलन चरण में आगे बढ़ना इतना आसान कैसे है? मैं आप जैसा राक्षस नहीं हूँ, भाई म्यू, जो आध्यात्मिक मार्ग में आकस्मिक रूप से भाग ले सकते हैं। सू लिंग ने अपना मुँह थपथपाया और तुरंत अपना मुँह बंद कर लिया। हालाँकि यह मामला पूरे उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर कोई रहस्य नहीं था और म्यू चेन ने इसे मना नहीं किया था, लेकिन बाहर किए जाने की बात कोई गौरवपूर्ण कृत्य नहीं थी। म्यू चेन को बुलाए गए लड़के ने एक मुस्कान बिखेरी। उसके हाव भाव में ज़्यादा बदलाव नहीं आया और उसने अपना सिर थोड़ा ऊपर कर लिया। उसने उन शाखाओं को देखा जो हल्के धब्बों से लदी हुई थी और उसकी आँखों में स्पष्ट रूप से एक जटिल और उदासीन रूप दिखाई दे रहा था। आध्यात्मिक सड़क, हो मुझे आश्चर्य है कि वे लोग कैसे कर रहे हैं, उन्हें अपना प्रशिक्षण पहले ही समाप्त कर लेना चाहिए था। अगर ऐसा है तो वे जल्द ही पाँच महान अकादमियों में प्रवेश कर सकेंगे। वह भी, म्यू चेन ने उसके होंठ काटे। एक काले रंग की पोशाक में एक ठंडे और सुंदर चेहरे के साथ साथ एक पतली आकृति वाली लड़की, जो कभी भी अपनी पीठ पर गहरे काले रंग की लंबी तलवार लिए हुए था, उसके दिमाग में कौंध गया। जैसे ही सुंदर लड़की की छवि हिल गई, उसके चमकीले चांदी के बाल, जो दूधिया की तरह चमक रहे थे, हवा के साथ नृत्य करने लगे। यह रहस्यमय और ठंडी लड़की थी, जो प्रशिक्षण शुरू करने के बाद दूसरों को यह महसूस कराती थी कि वह पागल थी, जिसने उसे मारने के लिए आध्यात्मिक मार्ग में आधे साल से अधिक समय तक उसका पीछा किया। इसके पीछे कारण यह था कि उसने उसे एक बार बचाया था। यही कारण था कि म्यू चेन ने अपने होंठों को काटा। हालाँकि, जब उसे अंततः छोड़ने के लिए मजबूर किया गया तो वह पहली थी जिसने अपनी तलवार लहराई और बिना किसी हिचकिचाहट के उसके सामने वाले व्यक्ति को रोक दिया। चेहरे के बारे में सोचते हुए, जिसमें कभी अभिव्यक्ति का संकेत नहीं था और जिसमें आपदा का कारण बनने की क्षमता थी, एक मामूली ठंडे हत्या के इरादे को प्रदर्शित करते हुए, म्यू चेन विरोध नहीं कर सका और एक ट्रांस में गिर गया। कितना उदासीन। ओह, क्या यह छोटा भाई म्यू नहीं है, जो आध्यात्मिक मार्ग में भाग लेने वाला उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में अकेला था? आप दूसरों को फिर से प्रशिक्षण के लिए ला रहे थे? कोई आश्चर्य नहीं कि टीचर मो आपके बारे में बहुत सोचेंगे, जैसे ही म्यू चेन इन जटिल भावनाओं में डूबा हुआ था, एक हल्की सी कंजूस आवाज़ सुनाई दी। उसके शांत चेहरे ने ऊपर देखा और उसने एक दर्जन आकृतियों को धीरे धीरे चलते हुए देखा। नेता एक घमंडी चेहरे वाला लड़का था। इस समय वह कुछ घास चबा रहा था और मुँह चेन को देखकर मुस्कुराया। लियू चे, पश्चिम शाखा के लोग यहाँ पूर्वी शाखा में क्या करने की योजना बना रहे हैं? क्या आप पिटाई की तलाश में हैं? वह लड़का, जिसे म्यू चेन ने सुलिंग कहा था, उठ खड़ा हुआ और लोगों के समूह को देखकर उपहास करने लगा। ईस्ट ब्रांच के सैकड़ों छात्र भी खुली जगह में खड़े हो गए। उन्होंने आने वाले लोगों के प्रति एक अनिच्छुक टकटकी दिखाई। संख्या के साथ उनके पास काफ़ी गति थी। इस उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर इसे पूर्वी शाखा और पश्चिम शाखा में विभाजित किया गया है।
दो शाखाओं में अक्सर कई प्रतियोगिताएँ होती थीं, लेकिन कुल मिलाकर पश्चिम शाखा अतीत में हमेशा पूर्वी शाखा से अधिक मज़बूत रही है। पश्चिम शाखा के सामने पूर्वी शाखा के कई छात्र उनसे बचते हैं। हालाँकि इस एक साल के दौरान स्थिति काफ़ी बदल गई। इस बदलाव के पीछे का कारण म्यू चेन की मौजूदगी थी। तीन महीने पहले दो शाखाओं के दो अर्थ क्लास छात्रों के बीच एक प्रतियोगिता में पश्चिम शाखा के नंबर तीन जूडोंग म्यू चेन से हार गए थे। इसने कई पूर्वी शाखा के छात्रों को अंततः अपनी भावनाओं को बाहर निकालने की अनुमति दी और पश्चिम शाखा को कम अहंकारी बनने का कारण बना दिया। और अब पश्चिम शाखा के लोग वास्तव में म्यू चेन को भड़काने के लिए दौड़ पड़े। सु लिंग और अन्य इसे सहन नहीं कर सके। ओह, तो पूर्वी शाखा वास्तव में अधिक से अधिक अहंकारी होती जा रही है। क्या आपको लगता है कि सिर्फ़ म्यू चेन से आप वेस्ट ब्रांच को चुनौती दे सकते हैं? लियू चेन ने पूर्वी शाखा के लोगों के समूह को देखा, फिर भी उसने कोई डर नहीं दिखाया। इसके बजाय उसने अपने मुँह के कोने को ऊपर उठाया और पास के एक ऊँचे मंच पर इशारा किया और मुस्कुराते हुए कहा, क्या आप इसे लड़ाई के साथ परखने की हिम्मत करते हैं? सु लिंग और अन्य लोगों ने देखा। वे ऊँचे चबूतरे पर खड़ी अनेक आकृतियों को देख सकते थे। ये सभी आकृतियाँ इस ओर देख रही थीं और जाने पहचाने चेहरों को देखकर सुलिंग और अन्य के भाव बदल गए। यह पश्चिम शाखा के स्वर्ग वर्ग के वरिष्ठ हैं। उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर यह न केवल पूर्व और पश्चिम शाखा में विभाजित है। इसे अर्थ और हेवन क्लास और म्यू चेन में भी बांटा गया है और ये केवल अर्थ क्लास में थे। ऊँचे मंच पर खड़े सभी लोग वेस्ट ब्रांच हेवन क्लास के वरिष्ठ थे। उनकी ताकत स्वाभाविक रूप से उनसे कहीं अधिक शक्तिशाली है। जैसे ही सुलिंग और अन्य लोगों की अभिव्यक्ति बदली, स्वर्ग श्रेणी के सभी वरिष्ठ ऊपर से उन पर हंसे और आपस में बात करने लगे। तो वही ईस्ट ब्रांच का म्यूचेन है? वह वर्तमान में उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर और यहाँ तक उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर भी प्रसिद्ध है। मैं विश्वास नहीं कर सकता कि वह इतनी उम्र में आध्यात्मिक आंदोलन के चरण में आगे बढ़े। यद्यपि यह केवल आध्यात्मिक आंदोलन चरण का प्रारंभिक चरण है, लेकिन उसके पास स्वर्ग वर्ग में चढ़ने की योग्यता है। यह काफ़ी आश्चर्यजनक है, वह बहुत बया है। तो अंत में एक प्रतिभा पूर्वी शाखा से बाहर आती है। जब वह हेवन क्लास में चढ़ेगा तो शायद हमारे लिए वेस्ट ब्रांच हेवन क्लास का थोड़ा दबाव होगा। कहा जाता था कि इस लड़के को आध्यात्मिक मार्ग में भाग लेने के लिए चुना गया था। हालाँकि, किसी अज्ञात कारण से उन्हें बाहर कर दिया गया था। यह काफ़ी मज़ेदार है, मैंने पहली बार ऐसा कुछ सुना है, क्या ऐसा हो सकता है कि उसने गलत व्यक्ति को चुना तो उसने उसे बाहर निकाल दिया? हाँ हाँ। जत्थे में लाल कपड़ों में एक लड़की भी थी। उसके पास एक पतली आकृति और त्वचा थी जो बर्फ़ की तरह थी। उसका सुंदर अंडाकार आकार का चेहरा कुछ आकर्षक था। वह रेलिंग के सहारे झुकी और अपनी सुंदर निगाहों से खुली जगह की ओर देखने लगी। फिर, उसकी निगाह म्यू चेन नाम के लड़के पर रुक गई, मानो उसे उसमें बहुत दिलचस्पी हो। आह, होंग लिंग, तुम म्यू चेन को ठीक से जानती हो? स्वर्ग की कक्षा के एक वरिष्ठ ने उसके पूछने पर मुस्करा दिया। सभी की स्थिति से यह स्पष्ट है कि वह इस छोटे समूह की केंद्रीय हस्ती थी।
हाँ, उसके पिता उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र के भीतर क्षेत्र के प्रभुओं में से एक हैं। यह माना जा सकता है कि हमारा आपस में कुछ संबंध है। जब हम छोटे थे तब हम साथ खेलते थे, होंगलिंग नाम की लड़की ने लापरवाही से कहा। ऐसा कहा गया था कि वह पहले आपको पसंद करता था। होंगलिंग झपका। उसने उस लड़के की तरफ़ देखा जो पास में सीधा बैठा था। इस समय सूरज की किरणें शाखाओं और पत्तियों के माध्यम से छेदी और सीधे लड़के के चेहरे पर उतरी। इसने एक हल्का प्रकाश चाप बनाया और यह आँखों को बेहद भाता था। इससे लड़की कुछ देर तक एकटक देखती रही। वह उस लड़के को अस्पष्ट रूप से याद कर रही थी जिसने उसके बट का पीछा किया था जब वह छोटी थी। केवल उस समय उनके पास कोई सम्मोहक विशेषताएँ नहीं थीं। उसने भी उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। हालाँकि, किसने सोचा होगा कि यह लड़का, जो उससे अलग हो गया था, वास्तव में उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में, आध्यात्मिक मार्ग में भाग लेने के लिए योग्यता प्राप्त करने वाला एकमात्र व्यक्ति बन जाएगा। उस समय, म्यू चेन काफ़ी प्रसिद्ध व्यक्ति थे, लेकिन वह भी फीके पड़ने लगे, जब उन्हें अचानक आध्यात्मिक मार्ग से बाहर निकाल दिया गया। वह तब था जब हम छोटे थे, इसे मुझे पसंद करने के रूप में कैसे माना जा सकता है? होंगलिंग ने एक मुस्कान बिखेरी जैसे कि उसे परवाह नहीं थी, लेकिन उसकी आँखें एक बार फिर म्यू चेन को घूर रही थीं। अभी, बाद वाले ने उसका पीछा किया और उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में प्रवेश किया। फिर उन्होंने अपनी उत्कृष्ट प्रतिभाओं को प्रकट करना शुरू किया। यद्यपि वह उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में नंबर एक नहीं बन पाया है, इस तथ्य ने उसे पसंद किया कि इस उत्कृष्ट व्यक्ति ने उसे कुछ चेहरा दिया। भले ही वह अंदर से जानती थी कि यह मामला अफवाह की तरह अधिक था, लेकिन इस उम्र में एक लड़की को अभी भी कुछ गर्व महसूस होगा। हाँ हाँ, होंगलिंग का स्वाद उतना सामान्य नहीं है। हालाँकि यह म्यू चेन काफ़ी अच्छा है, लेकिन फिर भी उसने होंगलिंग को अपने लिए नहीं बनाया है। क्या ऐसा हो सकता है कि आपने नहीं देखा कि लिन कसियू भी असफल हो गया है? वह एक शानदार व्यक्ति है जो उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी में सातवें स्थान पर है। वह पहले ही आध्यात्मिक आंदोलन के मध्य चरण में आगे बढ़ चुका है। उसके और म्यू चेन के बीच काफ़ी अंतर है। ऐसा लगता है कि उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर केवल एक ही है, जो होंगलिंग को दूसरा रूप दे सकता है। वह बिग ब्रदर लियू मुबाई है। जिस क्षण लियू मुबाई नाम का उल्लेख किया गया, स्वर्ग वर्ग के वरिष्ठों के भाव भी कुछ देर के लिए रुक गए जैसे कि उन्हें थोड़ा दबाव महसूस हुआ हो। उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी लियू मुबाई में पहले स्थान पर, उनके पिता उत्तरी आध्यात्मिक क्षेत्र में सबसे बड़े क्षेत्र के भगवान भी हैं और वे अपनी महान शक्ति के लिए प्रसिद्ध थे। चाहे वह उपस्थिति हो या ताकत या यहाँ तक उसकी पृष्ठभूमि, यह एक ऐसा नाम है जो आसानी से उत्तरी आध्यात्मिक अकादमी के भीतर कई लड़कियों को आकर्षित करेगा। वेस्ट ब्रांच के छात्रों की नज़र में हर कोई जानता था कि लियू मुबाई और होंग लिंग काफ़ी करीब थे। हालाँकि उसने अभी तक पश्चिम शाखा का गौरवपूर्ण फूल नहीं तोड़ा है, लेकिन ऐसा होने में अभी कुछ समय होना चाहिए। यदि म्यू चेन को आध्यात्मिक मार्ग के परीक्षण से सफलतापूर्वक गुजरना पड़ा और पाँच महान अकादमियों में प्रवेश करने के लिए योग्यता प्राप्त की, तो वह प्रसिद्धि स्वाभाविक रूप से लियू मुबाई से आगे निकल जाएगी।
दुर्भाग्य से उसे किसी तरह वहाँ से निकाल दिया गया। नतीजतन, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जब वे उन दोनों की तुलना करते हैं तो वे केवल म्यूचेन पर हँसते थे।